हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी दुआओं से मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो भाई पहले तो माफ़ी चाहूँगी कि शायद एक दो दिन हो गए मैंने कोई वीडियो नहीं डाली। वैसे डाल रही थी लेकिन खुद की कोई <laughs> वीडियो नहीं डाली। तो हाँ, चलो आज की वीडियो में बात किसके बारे में होने वाली है आप सब लोग जानते हो। और रात को शायद आप सबने जो है वो सना सिस्टर की लाइव देखी होगी और उनमें उसमें जो है वो rehana boss भी लाइव आई हुई थी। तो अभी ये कटेली जो है, जो ये नशेड़ी है, ये क्या बोल आ, मतलब क्या जता रही है, इसने कोई शॉर्ट वीडियो डाली होगी। तो ऐसा दिखा रही है कि 48 घंटे यानी 48 घंटे वेट करो और ये पता नहीं क्या करेगी। <laughs> तो, तो ये ज़्यादा कुछ तो नहीं कर सकती, बस लोगों के जो गड़े मुर्दे होते हैं ना वही उखाड़ सकती है। और सेम वो चीज़ जो है वो सना सिस्टर और इमरान भाईजान के साथ करने वाली होगी। तो इसीलिए वो दोनों रात को लाइव आए थे और उन्हों-, उन्होंने rehana boss को भी लाइव दिया था। तो rehana boss ने बहुत अच्छे तरीके से इसकी बजाई है, नाम बेशक नहीं लिया हो लेकिन बजाई बहुत अच्छे तरीके से है कि लड़ना है तो खुद के दम पे लड़ो, दूसरों का मैटर ना लेके आओ। और ये मैटर क्या था ज़्यादा, जिन लोगों को नहीं पता उनको मैं मोटा-मोटा बता देती हूँ कि मैटर ज़्यादा कुछ नहीं था। अभी, अ, कभी ऐसा हुआ था कुछ साल पहले कि आ, मतलब एक दो साल हुए होंगे कि rehana boss और ये अपना जो इमरान भाईजान है इनके बीच में झगड़ा हो गया था किन्हीं बातों को लेकर, मिसअंडरस्टैंडिंग हुई होगी या कुछ भी रहा होगा। तो उसके बाद क्या हुआ, rehana boss गुस्से में आ गई और, और इन्होंने, rehana boss ने फेक एलिगेशन लगाए इमरान भाईजान के ऊपर, ठीक है, कि आ, मेरी आ, लड़की को परेशान किया, तंग किया या फिर जो भी है, मतलब चेन when चुराई है ऐसे ऐसे करके। तो अब आप लोग सोचो कि जब एक इंसान ऐसे एलिगेशन लेके पुलिस स्टेशन जाता है या एफआईआर करवाता है तो पुलिस स्टेशन भी पहले आ, पुलिस वाले भी पहले प्रूफ मांगते हैं कि भाई आपके पास प्रूफ क्या है, जो चेन गायब हुई है उसका कोई प्रूफ दिखाओ, उसका कोई बिल दिखाओ, या कितनी थी, कितने तोले की थी, क्या मतलब इस तरीके से सौ सवाल जब आप पूछे जाते हैं। और तो ऐसे ऐसे जो है वो फेक एलिगेशन लगाए थे लेकिन वो साबित नहीं हो पाए थे इमरान भाई के ऊपर क्योंकि वो चीज़ें झूठ थी, ठीक है। और अब ये सारे उसके बाद भी ये सारी चीज़ें rehana boss ने खुद एक्सेप्ट की हैं कि वो सारी चीज़ें झूठ थी, हमने झूठे आरोप लगाए थे। तो इन सब का बाद में जो है वो सारा जो ये मसला था ना वो शॉर्ट आउट हो गया था, सारा क्लियर हो गया था। तो वो आ, क्योंकि देखो रिश्तेदारी है, ठीक है, जो rehana boss है वो चाची लगती है इमरान भाईजान की और इमरान भाईजान जो है वो भतीजे हैं इनके, ठीक है। तो मतलब इमरान भाईजान और सना सिस्टर जो है वो बेटा बहू हुए rehana boss के, तो उनकी रिश्तेदारी है, वो सारी चीज़ें शॉर्ट आउट होगी उनकी, उनका अभी सब कुछ क्लियर है। तो अब ये नशेड़ी जो है वो उनका जो rehana boss ने कभी पेन प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और वहाँ पे फेक एलिगेशन लगाए थे इमरान भाईजान के ऊपर, तो उन सारी चीज़ों को जो है वो ये फिर से दोबारा लाने वाली है और लोगों के चैनल्स पे चल चलवाने वाली है। तो ये बात है। तो इस बात को लेकर रात को सना सिस्टर ने और इमरान भाईजान ने rehana boss को लाइव लिया और rehana boss ने फिर अच्छी अच्छी गालियों के साथ जो है वो सामने वाले का स्वागत किया और उनको बताया भी कि जिस जिस चैनल पे अगर ये चीज़ें चली दोबारा तो भाई लीगली एक्शन लिया जाएगा और मैं खुद कंप्लेन करवाऊंगी, ठीक है। तो इस चीज़ से ये तो समझ आता है कि जो rehana boss है वो अगर ये वाला मैटर उठता भी है तो जो rehana boss है वो सना सिस्टर और इमरान भाईजान के साथ है। तो अब मुझे ये पूछना है कि अब ये नशेड़ी क्या करेगी? अब अगर तू ले भी आती है वो सारी चीज़ें तो rehana boss तो बैठी है बोलने के लिए कि नहीं वो सारी चीज़ें झूठी थी, तो अब तू क्या करेगी बता। और ये सारी चीज़ें करके तुझे मिलने वाला भी कुछ नहीं है, क्योंकि ये सारी पुराने बातें जो हैं वो पुरानी हैं और लोग सब जानते हैं इन सब चीज़ों के बारे में पहले से ही, ठीक है। तो अगर ये चीज़ें तो बाहर ले भी आएगी तो लोगों को बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, जो कुछ नए लोग होंगे जिनको नहीं पता होगा वो थोड़ा सा सोचेंगे, लेकिन जब rehana boss खुद अगर उन लोगों का साथ देगी तो फिर तू क्या करेगी। और एक खुद बात आप लोग सोचो कि rehana boss जो है वो अपने सगे भतीजे का साथ देगी या फिर जो एक मुंह बोली बेटी है उसका साथ देगी, जो जिसमें कि सौ कमियां हैं, जो नशेड़ी वो है, लोगों के घर वो ख़राब करती है, लोगों को बदनाम वो करती है। अगर इसका बस चले ना नशेड़ी का, तो कल को अगर इसकी rehana boss के साथ भी तू तू मैं मैं हो जाए ना, तो rehana boss के लिए भी पता नहीं क्या क्या डाल दे ये, है ना, क्या क्या आके बोले उसके ऊपर भी एलिगेशन लगाए कि rehana boss ऐसी है वैसी है। चाहे बेशक उसको माँ ही बनाया है, लेकिन फिर भी ये कर देगी ऐसा, जिस हिसाब से इसकी हालत है। तो ये सारे मैं तो यही कहूँगी कि भाई ये गड़े मुर्दे उखाड़ के कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। कुछ लेके आना है तो कुछ नई चीज़ ला, कोई रिकॉर्डिंग सुना उन दोनों की, सना भाई सना सिस्टर इमरान भाईजान की रिकॉर्डिंग सुना कि उन्होंने कुछ तुझे बोला है, उन्होंने तुझे कुछ धमकाया है या कुछ कुछ भी तेरे साथ गलत किया है, वो चीज़ें सुना जिस तरीके से वो लोग सुनाते हैं। लेकिन तेरे पास कुछ है नहीं ना सुनाने के लिए, तो सुनाएगी क्या? तेरे पास कुछ कोई प्रूफ ही नहीं है, है ना। अभी तो तेरी बहुत अच्छे तरीके से बजी पड़ी है। और ये 48 घंटे का जो तू टाइम दे रही है, accused number one, accused number two, accused number three, <laughs> तो हम सभी को उन चीज़ों का इंतज़ार रहेगा कि तू क्या करने वाली है आगे। और बाकी आजकल देखो मैं बोलना तो नहीं चाहूँगी, लेकिन फिर भी तेरी फैमिली के चर्चे तो सरेआम ही हो रहे हैं, क्या है क्या नहीं है। लेकिन मुझे उस बारे में कोई बात नहीं करनी है कि क्योंकि देखो मैटर आपका आपका है और हमारा है, तो हम किसी और को बीच में नहीं ला सकते, तो उस चीज़ में मैं बोलूँगी नहीं कुछ भी। लेकिन फिर भी लोग तो देख ही रहे हैं, लोग तो सुन ही रही हैं, है ना। अब वो चीज़ें कितनी सच है कितनी झूठ है उस बार उस बारे में भी मैं नहीं जानती हूँ, ना मैं उस चीज़ में कुछ इन्वॉल्व होना चाहती हूँ, ना मैं कुछ कहना चाहती हूँ। तो ऐसी ऐसी बात है। और वेट रहेगा 48 आवर्स का, देखते हैं उसके बाद क्या होने वाला है, कौन सा तुम धमाका करने वाली हो। और ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो ए, नहीं नहीं एक और बात कि जो आज तक आपने आरिफ जो भी है, आरिफ आरिफ भाई करके उसको बोलते हैं, जो भी है, देखो अपना तो कोई लेना देना नहीं है उससे, ना कभी उससे कभी कोई बात हुई, तो जो भी है ये बंदा, इसकी आज तक आपने रिकॉर्डिंग सुनी हर किसी के चैनल पे। तो इसने क्या किया नशेड़ी ने कि आरिफ भाई को ये कॉल कर रही होगी, उस टाइम की बात है जब सना सिस्टर और इमरान भाईजान जो है वो अजमेर जा रहे थे, तो आरिफ ने कॉल नहीं उठाई होगी, उसने बोला होगा कि मैं कहीं बाहर हूँ, ठीक है। तो जब सना सिस्टर और इमरान भाईजान अजमेर जा रहे थे और जो हिजाबी शाहिदा है उसके पति थे इमरान भाईजान के साथ, Mariyam Shaikh के साथ, वहाँ पे इसको दिखाई दिए, तो इसने इसको लगा कि आरिफ जो है वो उनके साथ जा रहा है, सना सिस्टर और इमरान भाईजान के साथ जा रहा है। तो उसी चक्कर में इसने सोचा कि ये वो इंसान है, तो इसने वहाँ से क्या पता भाई नशे नुशे में वहाँ से फ़ोटो उठाई और अपने वीडियो में लगा दी। अब उस चीज़ को इसको सच करना था तो उसी चीज़ पे ये अड़ी रही, ठीक है। अब बार बार बोल रही है। अब मैं आप लोगों को एक बात बताती हूँ कि आप लोग जाइए इंस्टाग्राम पे हिजाबी शाहिदा को सर्च कीजिए, जिसको नहीं पता, जिसको पता होगा तो तो रात को उन्होंने लाइव की है और उसमें जो है उनके हस्बैंड भी बात कर रहे हैं, उनके हस्बैंड भी बोल रहे हैं वहाँ पे। तो आप लोग उनकी आवाज़ शाहिदा, हिजाबी शाहिदा के हस्बैंड की, मतलब जो अफजल भाईजान हैं उनकी आवाज़ मैच कीजिए, और जो ये आरिफ की रिकॉर्डिंग अभी तक सारे उसमें चलती आ रही है आरिफ भाई की, उनकी आवाज़ को मैच कीजिए। दोनों बंदों की, दोनों पर्सन की आवाज़ जो है वो अलग अलग है, तो लोग तो वहीं से समझ जाएंगे कि भाई ये बंदा वो नहीं है जिसको ये बना रही है, फेक झूठा बना रही है। तो इसका काम ही यही है, किसी को भी उठा के कहीं से भी कहीं भी डाल देती है और कुछ भी बना देती है।